Good morning childrens. आज हम क्लास सिक्स रेनबो का lesson number twelve safety saves का एक्सरसाइज वर्क और प्रैक्टिस वर्क करेंगे। What kind of a boy was Kunal? Story में एक बॉय है कुणाल, जो कि बहुत केयरलेस है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कुणाल किस तरह का लड़का था, तो उसका आंसर है Kunal was a careless boy. Kunal कैसा लड़का था? एक लापरवाह लड़का था। Why did Kunal need a pen? Kunal को एक पेन की आवश्यकता क्यों थी? Kunal needed a pen to write his English test. वो अपना इंग्लिश टेस्ट लिखना चाहता था, इसके लिए उसे पेन की आवश्यकता थी। Why is it is dangerous to catch a running bus? ये खतरनाक क्यों है चलती हुई बस को पकड़ना? It is dangerous to catch a running bus because we may slip, fall and injure ourselves badly. It can also lead to death. ये बहुत खतरनाक है चलती हुई बस को पकड़ना, क्योंकि हम गिर सकते हैं, हमारे चोट लग सकती है और हम अपनी बॉडी को हार्म पहुंचा सकते हैं और इससे हमारी मृत्यु भी हो सकती है। Why did Kunal jump off into the bus? Kunal bus में से क्यों कूदा? When Kunal found out, जब कुणाल को पता चला, he was on the wrong bus, वो एक गलत बस में है। His face turn pale, उसका चेहरा पीला पड़ गया। He jumped off the bus, वो बस से कूद गया। How did the woman help Kunal? उस औरत ने कुणाल की किस तरह से मदद की? The woman offered Kunal a lift and took him to the doctor. उस वुमेन ने कुणाल को उठाया और उसे डॉक्टर के पास ले गई। एज ही वाज इंजर्ड, जैसे वो चोट लगी उसके। What lesson did Kunal learn? Kunal इससे क्या लेसन सीखता है? Kunal learn a lesson on road safety rules. Kunal ने रोड सेफ्टी का एक नियम के नियम सीखे। That one should follow for one's own safety, जो कि हर किसी को फॉलो करने चाहिए, as well as everyone safety, और दूसरों की सेफ्टी के लिए भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंडरलाइन द साइलेंट लेटर. अब हमें इसमें साइलेंट लेटर को बताना है कि इसमें साइलेंट लेटर कौन सा है। तो पहला वर्ड है नो, इसमें साइलेंट वर्ड है के। अगला वर्ड है ऑफन, इसमें साइलेंट है टी। अगला है शुड, शुड में एल की आवाज़ नहीं आ रही है इसलिए एल। कुड में भी एल की आवाज़ नहीं आ रही है इसलिए एल। रॉन्ग में डब्लू नहीं की आवाज़ नहीं है इसलिए डब्लू। वॉक, वॉक में भी एल का साउंड नहीं आ रहा है। नाइफ, नाइफ में के का साउंड नहीं है। लिसन, लिसन में टी का साउंड नहीं आ रहा है। नी में के का साउंड नहीं है। होल, होल में डब्लू का साउंड नहीं है। राइट, राइट में भी डब्लू का वॉवल की आवाज़ नहीं है। डाउट, बी की आवाज़ नहीं है। फोक, एल की आवाज़ नहीं है। Fill in the blanks with the correct adverb. ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं जिन्हें हमें करेक्ट एडवर्ब के साथ भरना है। तो she sings sweetly, she speaks clearly भरा है, ही शाउट लाउडली भरा है, he writes neatly, a tortoise walks slowly. एक टॉर्टोइज कैसे चलता है? Slowly. Make new words by adding L Y to the following. Beautifully, इसमें एल वाई ऐड किया है हमने। केयरलेसली, इसमें भी L Y. Friendly, badly, weekly, carefully, monthly, lightly, loudly और ईयरली में भी एल वाई का प्रयोग करा है। इस तरह हमारा ये एक्सरसाइज वर्क कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट थर्टीन चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे। Till then bye bye.